Alauddin Khalji के आक्रमण के दौरान चित्तौड़ की महारानी Padmini ने 25 अगस्त 1303 को दासियों के साथ जौहर कर लिया था। इसके बाद गुस्से में आए Alauddin Khalji ने मेवाड़ इलाके में बेरहमी से मार काट और लूटपाट की। इसी दौरान वो चित्तौड़गढ़ किले के बेशकीमती अष्टधातु गेट को उखाड़ कर ले गया था, जिसे उसने दिल्ली के लाल किले में ले जाकर लगा दिया था। इतिहासकार रामवीर सिंह वर्मा ने अपनी पुस्तक भरतपुर का इतिहास के पृष्ठ संख्या 59 में इसका जिक्र करते हुए लिखा कि 1765 में भरतपुर के महाराजा जवाहर सिंह ने अपने पिता महाराजा सूरजमल की मौत का बदला लेने के लिए दिल्ली के शासक नजीबुद्दौला पर आक्रमण कर दिया था। उन्हें चित्तौड़ के अपमान गेट के बारे में जानकारी हुई तो वे अष्टधातु का दरवाजा भी उखाड़कर भरतपुर ले आए। यहाँ आने के बाद महाराजा जवाहर सिंह ने चित्तौड़ के शासक को संदेश भेजा कि यदि वे चाहें तो अपने राजपूती शान के प्रतीक दरवाजे को ले जा सकते हैं, लेकिन वहां से कोई इसे लेने नहीं आया तो महाराजा ने यह ऐतिहासिक दरवाजा भरतपुर के किले में लगा दिया। ये दरवाजा आज भी जाट वीरों की बहादुरी और जिंदा दिली की दास्तां बयां कर रहा है। ब्रज विश्वविद्यालय की डॉक्टर सतीश त्रिगुणायत ने बताया कि इस प्रसंग का उल्लेख इतिहासकार दीनानाथ दुबे की पुस्तक भारत के दुर्ग और डॉक्टर राघवेंद्र मनोहर की पुस्तक राजस्थान के प्रमुख दुर्ग में भी आता है। अष्टधातु का दरवाजा करीब 20 टन वजन का है। इसमें करीब 6 टन मात्रा में अष्टधातु लगी है। चूंकि अष्टधातु में सोना भी शामिल होता है, इसलिए इसकी सुरक्षा के लिए पुरातत्व विभाग ने लोहे की सुरक्षा जाली लगा रखी है। सोना मिलने से धातु का रंग काला नहीं पड़ता और यह हजारों साल तक सुरक्षित रहता है। इतिहासकार रामवीर सिंह वर्मा ने बताया कि दिल्ली विजय के प्रतीक अष्टधातु गेट को भरतपुर महाराजा जवाहर सिंह ने चित्तौड़गढ़ भेजने का मन बनाया था, इसलिए चित्तौड़गढ़ संदेश भी भिजवाया था, लेकिन वहां से कोई उचित जवाब नहीं आने पर अष्टधातु गेट को किले के उत्तरी गेट पर लगवा दिया गया। वर्मा का कहना है कि इसके पीछे उस समय की रियासतों के आपसी विवाद भी एक कारण हो सकता है। इस प्रसंग का उल्लेख भरतपुर राजपत्र में भी आया है। टी इंडलिंक्स।